अगर आपने ये वीडियो स्टार्ट किया है तो बताना चाहूंगा कि SUMIFS का एक रियली एडवांस्ड वर्जन मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। टेक्निक है how to calculate ID wise cumulative sum, और इस्तेमाल कहां होता है यह भी बताऊंगा। फिलहाल आपको एक छोटा सा ट्रेलर दिखाता हूं। मान लीजिए आपके पास ये सारे कुछ नंबर्स एक लिस्ट में मौजूद हैं और आपको एक Cumulative SUM निकालना है। Cumulative SUM का मतलब क्या है? पहले लेवल पे 700, अगले लेवल पर 700 और 200 को कंबाइन करने के बाद जो 900 आंसर आता है वो होना चाहिए, और तीसरे लेवल पे 700 प्लस 200 माइनस 100 जो आंसर आता है वो है 800। तो इसे हम कहते हैं Cumulative SUM। नाउ बहुत लोग क्या करते हैं, एक सिंपल सा फॉर्मूला इस तरह बनाते हैं और अगले सेल में कह देते हैं कि ऊपर वाले सेल को लीजिए और लेफ्ट वाले को भी ऐड कर दीजिए, और इसे आप ड्रैग डाउन करके लास्ट तक ले जाते हैं ताकि Cumulative SUM यानी कि फाइनल सम आपको दिखे हर लेवल पे। नाउ मैं आपके नजर में एक नया फॉर्मूला लिखना चाहता हूं और देखता हूं कि कैसे वो हम आगे इस्तेमाल भी कर सकते हैं। सबसे पहले मैं सम लिखता हूं, इस सेल को चूज करता हूं और कोलोन प्रेस करता हूं ताकि अपने आप ये सेल का रेफरेंस दोबारा रिपीट हो। अब ध्यान से देखिएगा, ये एक ही सेल की तरफ इशारा कर रहा है लेकिन रेंज के प्रतिरूप में। पहला जो पार्ट है इसे मैं फ्रीज कर देता हूं ताकि ये कभी चेंज ना हो, B4 से B5 कभी ना बने। अब देखिए अगला जो पार्ट है वो फ्री है, यानी कि वो B5 भी बन सकता है और B6 भी बन सकता है। अब इस फॉर्मूला को मैं एक कदम नीचे ले आता हूं, देखिए ये बन गया है B4 से B5। ओके, अगले कदम नीचे ले आता हूं, अब ये बन चुका है B4 से B6। यानी कि आपके जो रेंजेस हैं वो हर कदम पर एक सेल से बढ़ते जा रहे हैं, और इस कारण से आपको एक Cumulative SUM भी मिल रहा है और एक रिमाइंडर भी मिल रहा है जो कह रहा है कि आपका ये जो फॉर्मूला है अपने एडजेसेंट यानी कि आपके जो पड़ोस में जो फॉर्मूला है उससे मिलता जुलता नहीं है। और ये बाय डिजाइन है, बाय चॉइस है, नॉट फ्लूक और नॉट बाय लक और नॉट बाय मिस्टेक। तो ये एक छोटा सा फॉर्मूला का टेक्निक है जिससे Cumulative SUM निकल के आ जाता है, राइट। अब मैं सेम चीज हमारे SUMIFS में इस्तेमाल करने वाला हूं। पहले मैं आपको प्रॉब्लम समझा देता हूं।
एमी ने सात सौ रुपए लोन लिए हैं और दो सौ रुपए वापस से रीपे भी किया है। अब ये तो हुई पहले दो ट्रांजैक्शन की बात, लेकिन एमी के और दो ट्रांजैक्शन आप देख पा रहे हो। तो अगर मैं सिर्फ एमी की बात करूं तो पहले लेवल पे 700, अगले लेवल पर 500, तीसरे बार जब वो लिस्ट में आए तो बन जाना चाहिए 500 प्लस 300 यानी कि 800, और फाइनली ये बन जाना चाहिए 820। अब प्रॉब्लम यह कि एमी को हमने 750 की लोन लिमिट दी थी, यानी कि 700 तक ठीक है, 500 तक का बैलेंस भी ठीक है, लेकिन 800 लेवल पर आपने उस लिमिट को क्रॉस कर दिया है। एक छोटा सा मैसेज आना चाहिए, एक छोटा सा इंडिकेटर होना चाहिए। उसी तरह ईवा, पहला लेवल माइनस वन हंड्रेड, लेकिन दूसरी बार जब उनका वैल्यू दिखे तो पुराना और ये करंट वाला ऐड होके 500 दिखाना चाहिए। तो इसे हम कहते हैं आईडी वाइज Cumulative टोटल। अब इसे कैसे करना है बताता हूं। सम इफ्स लिखना है, टैब की प्रेस करने के बाद जब ब्रैकेट ओपन हो जाता है तब उसके बाद आप क्लिक करें एफएक्स पे या कंट्रोल ए। अब क्राइटेरिया के नाम पे आपने चूज करना है एमी का नाम, रेंज के नाम पर आपको उसी नाम को दोबारा चूज करना है और कोलोन प्रेस करके इसका जो पहला हिस्सा और पहला पार्ट है उसे फ्रीज कर दीजिएगा। अब सम रेंज, अगर आपको याद होगा हमारे basic videos on sumifs and countifs में रेंजेस हमेशा एक ही हाइट के होने चाहिए। तो अगर क्राइटेरिया रेंज ने एक सेल की तरफ इशारा किया है तो सम रेंज भी एक सेल की तरफ इशारा करेगा। कोलोन वापस और पहले पार्ट को कर देते हैं फ्रीज, ताकि जब इस फॉर्मूला को मैं कर दूं कॉपी पेस्ट नीचे की तरफ तो उनका बिहेवियर हमेशा कॉमन रहे। अगर सम रेंज बन जाता है डी फोर से डी फाइव तो क्राइटेरिया रेंज भी बनना चाहिए बी फोर से बी फाइव। तो आइए देखते हैं इसका नतीजा क्या होगा। इसे मैं कर देता हूं कॉपी पेस्ट नीचे की तरफ और देखते हैं एमी सेकेंड लेवल पर 500, थर्ड लेवल पर 800 और चौथे लेवल पर 820। अब ये हुआ कैसे बताता हूं। पहली बार जब आपने ढूंढने की कोशिश की एमी तो आपने एक ही सेल में ढूंढा और जो एमी के पास क्रेडिट था वो आपने दे दिया 700। अगले लेवल पर जब आपने एमी ढूंढने की कोशिश की जो कि पर्पल सेल की तरफ इशारा कर रहा है, तो एमी इस एक्सटेंडेड रीजन में दो बार आता है, इसलिए उनके अगेंस्ट में जो दो नंबर थे 700 और नेगेटिव 200, उन दोनों को सम कर दिया गया है और आपको मिल गया है 500। बाय द वे, जब आप एमी के अगले नाम पे आते हैं, सेम स्टोरी, एमी यानी कि पर्पल वैल्यू ढूंढा जा रहा है इस रेड एरिया के अंदर, और तीन बार एमी जब मिल चुका है नाम तो उनके अगेंस्ट में जो तीन नंबर है यानी कि 700 माइनस 200 प्लस 300, उनका Cumulative SUM आपको देखने को मिल रहा है।
अब आप चाहें तो लिमिट को आप वी लुकअप के जरिए निकाल सकते हैं। Lookup for Amy, then choosing this entire block, then F four comma three comma zero. इससे आपको यह पता चलता है कि लिमिट कितनी है। बस एक छोटा सा कंपैरिजन और आपको पता चल जाएगा कि किसी ने क्या लिमिट क्रॉस की है और की है तो कब की है। तो ये था एक बहुत ही स्पेशल सा फॉर्मूला, थोड़ा एडवांस SUMIFS के लेवल का, और काफी बार यूज होता है to find out if the credit limit has been reached. अगली वीडियो में मैं बताऊंगा रनिंग काउंट कैसे करते हैं। इसका मतलब यह है कि अगर गो का शब्द अगर चार बार है तो पहला कब है, दूसरा कब है, तीसरा और चौथा कब है। और ये टेक्निक अगर आपने सीख ली तो आपको मदद मिलेगी V lookup for duplicate count करने की। तो धैर्य बनाए रखिए, आप अगले वीडियो में जब जाएंगे तब ये जरूर सीखेंगे।